क्या पल्लवी पटेल छोड़ देंगी अखलेश यादप का साथ? योगी सरकार के मंत्री ने किया दावा तो तेज हो गई सियासी हववा पल्लवी पटेल के बीजेपी में शामिल होने की चर्चा तेज आशिस पटेल ने दी हैरान करने वाली प्रतिक्रिया भाचपाईयों के दावे पर भड़क गई पल्लवी सामने आकर ऐसा कहने बालों की लगा दी क्लास लोकसभा चुनावों को लेकर बीजेपी और सपा दोनों ही पार्टियां पूरी तरफ से मैदान में उतर चुकी है और उत्तर परदेश में तो बीजेपी ने अपने मिशन 80 पर काम करना शुरू भी कर दिया है इसी बीच यूपी के राजनेतिक गल्यारों में एक चर्चा उठ खड़ी हुई है वो ये कि समाजवादी पार्टि की विधायक पल्लवी पटेल भाजपा में शामिल हो सकती है सपा विधायक पल्लवी पटेल के बीजेपी में शामिल होने की चर्चा को लेकर अपना दल एसके कारेकारी अध्यक्ष और योगी सरकार के मंतरी आशिश पटेल ने भी हरान करने वाला बयान दिया है पहले आपको बताते हैं कि आसीस पटेल ने क्या कहा है और फिर पल्लवी पटेल का जबाब भी आपको दिखाएंगे दरसल योगी सरकार के मंत्री आशिश पटेल ने पलवी पटेल के बीजेपी में शामिल होने को लेकर कहा है कि कोई भी आए हम सब का स्वागत करते हैं एंडिये का दिल बहुत बड़ा है कोई भी आना चाहे उनका स्वागत है 38 दल हमारे साथ हैं हम तो यही चाहेंगे कि ये दल बढ़कर 138 हो जाएं बीजेपी लोकसभा चुनाव से पहले अखलेश यादब को जटके पर जटके दे रही है हाल ही में दारा सिंग ने सपा छोड़कर बीजेपी का दामन थामा था इसके अलाबा सपा विधायक पूजा पाल की भी भाजपा में शामिल होने की चर्चाएं इस बीच पल्लवी पटेल का नाम सामने आने से अखलेश यादब को बड़ा जटका जरूर लगा होगा सपा विधायक पल्लवी पटेल अपना दल कमेरावादी पार्टी की नेता है और वो अपना दल के संस्थापक डॉक्टर सोनिलाल पटेल की बेटी हैं इस वक्त वो सिराथू विधानसबा से समाजवादी पार्टी की ही विधायक हैं 2022 के यूपी विदानसभा चुनावों में अपना दल कमेरावादी की नेता डॉक्टर पल्लवी पटेल ने सिराथु में बीजेपी के नेता और डिप्टी सियम केशब प्रसाद मौरी को साथ हजार से अधिक वोटों के अंतर से हरा दिया था। इधर लखनों में उनके सपा के साथ मेल नहीं खा सकती, वो सपा के साथ हैं और आगे भी सपा के साथ ही मिलकर लोकसभा चुनावों लड़ने की तैयारी पूरी कर चुकी हैं। उनके भाजपा में जाने की अव्वा किसने उड़ाई, इससे किसको फायदा होगा, ये पबलिक खुद समझ सकती है। वियोरा रेपोर्ट, मीडिया हल चाल। झाल।